नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि हिमाचल प्रदेश में जो है देवताओं ने जो है पुलिस को भगा दिया। तो कैसे देवताओं ने पुलिस को भगाया वो पूरी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। तो तस्वीरें आप देख सकते हैं कहाँ की ये न्यूज़ है। तो वीडियो पर एंड तक बने रहिए। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया वो साथ में बेल आइकन को दबा लें ताकि आप तक मेरी हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जो है शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं आपके सामने जो न्यूज़ है कि कुल्लू में देवताओं ने भगाई पुलिस, नग्गर गांव में साड़ी जांच मेले के दौरान प्रशासन की कार्रवाई से उग्र हुए देवता। तो हिमाचल प्रदेश की डिस्ट्रिक्ट कुल्लू की ये न्यूज़ है। तो कुल्लू की घाट कुल्लू घाटी के विश्व धरोहर गांव नग्गर में उस समय एक परिहास्य जो है सामने आया, परिदृश्य जो है सामने आया, जब वह वहाँ पर जो है पुलिस दल को देवताओं ने भगाया। गुरुवार शाम को के समय जब देवी देवताओं के देवकार्य में उपस्थित हुए देवलुओं की भीड़ को तितर बितर करने के लिए पुलिस दल पहुंचा तो देवता उग्र हो उठे और उन्हें वहां से भगाने पर मजबूर होना पड़ा। हर वर्ष नगर में माता त्रिपुरा सुंदरी के प्रांगण में छः दिवसीय साड़ी जांच का आयोजन किया जाता है। इस वर्ष यह जात्रा मेला 18 से 24 मई तक मनाया जा रहा है, लेकिन गुरुवार को जांच के तीसरे दिन जब नगर क्षेत्र के तीन देवी देवता माता पटंती, माता त्रिपुरा सुंदरी व नाग देवता एक सूक्ष्म देवकार्य के लिए एकत्रित हुए तो वहां पर देवलुओं की भीड़ को देखते हुए पुलिस ने हस्तक्षेप किया, लेकिन तीनों देवी देवताओं को पुलिस की इस कार्रवाई पर ऐतराज हुआ और सभी देवता उग्र हो गए, जिससे पुलिस दल को वहां से भागने पर मजबूर जो है होना होना पड़ा। हालांकि एक बार तो पुलिस वहां से चली गई, मगर दूसरी बार पुनः भीड़ को देखा तो उन्हें उल्टे पांव वहां से जाना पड़ा। हालांकि कोरोना काल के चलते सामाजिक दूरी, मास्क पहनना जहां जरूरी है, लेकिन देवी देवताओं ने पुलिस की कार्रवाई पर ऐतराज जताया, जिससे उन्हें वहां से जाना पड़ा। गौर रहे कि नगर में जहां साड़ी जांच को लेकर देवकार्य चला, वहीं पर वायरल वीडियो की क्षेत्र में बड़ी बड़ी चर्चा है। तो दोस्तों, इस प्रकार आप देख सकते हैं कि हिमाचल प्रदेश के डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में जो है ये हादसा जो है हुआ है। तो अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और Ankit Verma all HP notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।